आखिर क्यों elbaf आर्क One Piece का आज तक का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्क होने वाला है? तो देखो, One Piece के स्टार्टिंग से ही हमने elbaf का नाम बहुत बार सुना है, खास करके elbaf shanks की टेरिटरी है, इसीलिए या elbaf के ऊपर जायंट्स रहते हैं इसीलिए। और जायंट्स का One Piece के अंदर स्टार्टिंग से ही काफी बड़ा वाला रोल रहा है। जहाँ पर बात करें जॉय बॉय की, ऐसा बोला जाता है कि जॉय बॉय जो है वो एक जायंट हुआ करता था, जो कि हमको समझ में भी आता है क्योंकि हमने उसके जायंट स्ट्रॉ हैट मरिजोआ के अंदर देखी थी। और बाकी किसी स्ट्रॉ हैट्स के लिए elbaf इतना इंपॉर्टेंट हो ना हो, लेकिन रॉबिन और usopp के लिए elbaf आर्क काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलो पहले हम बात करते हैं रॉबिन की। जब egghead के ऊपर पहली बार रॉबिन वेगापंक से मिली थी तो वहां पर उसको एक काफी ज्यादा शॉकिंग चीज पता चली थी। वेगापंक ने रॉबिन से बोला था कि जैगुआर डी सोल जो है वो अभी जिंदा है और वो अभी फिलहाल ओरा से जितनी सारी चीजें बस्टर कॉल के बाद में बची थी उनको लेके elbaf के ऊपर जाके रह रहा है। और ऐसा भी बोला जाता है कि जो मैन मार्क बाय फ्लेम है, जिसके पास में लास्ट रेड पोनीग्लिफ है, वो जैगुआर डी सोल है। भले ही अभी हमें ये नहीं पता है कि जैगुआर डी सोल के पास में ब्लैक कलर की शिप है या नहीं, लेकिन अगर ऐसा होता है और उसी के पास में लास्ट रेड पोनीग्लिफ होता है तो भाई इन दोनों का रीयूनियन काफी ज्यादा अच्छा रहेगा और यही से स्ट्रॉ हैट्स को उनका लास्ट रेड पोनीग्लिफ भी मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि भाई सोल डी जैगुआर ने उसके पास का पोनीग्लिफ भाई shanks को देके रखा हो, क्योंकि वो उसके टेरिटरी के अंदर आता है। तो चलो अभी बात करते हैं अपने गॉड डी usopp की। तो आप में से बहुत सारे लोगों को पता ही होगा कि अपने गॉड डी usopp जो है वो elbaf के ऊपर के जायंट से काफी ज्यादा इंस्पायर्ड है। और जैसा कि हमने होल केक आइलैंड के ऊपर सांजी का कैरेक्टर डेवलपमेंट देखा, wano कंट्री के अंदर अपने जोरो का कैरेक्टर डेवलपमेंट देखा, वैसे ही अभी elbaf के ऊपर हमको गॉड डी usopp का बहुत बढ़िया से कैरेक्टर डेवलपमेंट मिलेगा, क्योंकि usopp स्टार्टिंग से ही elbaf आइलैंड को देखने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड है, जैसे कि हम लोग। और elbaf के ऊपर ही usopp अपने ऑब्जर्वेशन हाकी को अच्छे से यूज करना सीख जाएगा। अगर वो सच में चाहता है कि 8000 फॉलोअर्स का वो मास्टर बने तो उसको भाई कॉन्करर्स हाकी भी सीखना पड़ेगा। और यहाँ पर बात elbaf की हो रही तो हम shanks को कैसे भूल सकते हैं। तो देखो, अगर shanks हमको किसी वजह से elbaf के ऊपर देखने को मिलता है, जो कि मुझे नहीं लग रहा है कि shanks इस टाइम पे elbaf के ऊपर ही रहेगा, क्योंकि लास्ट टाइम shanks ने सीधा सीधा बोल दिया था कि अभी टाइम आ चुका है One Piece को क्लेम करने का। तो यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि shanks सीधा One Piece को क्लेम करने के लिए चला गया हो। अगर यहाँ पर ऐसा नहीं होता है और shanks भाई luffy की ग्रैंड फ्लीट को रोकने के लिए elbaf के ऊपर आ जाता है तो यहाँ पर मल्टीपल पॉसिबिलिटीज हो जाती है। पहली बात तो है कि भाई usopp और उसके फादर का रीयूनियन हो सकता है, और हम luffy और shanks के रीयूनियन के बारे में कैसे बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे ऐसा नहीं लगता है कि भाई इतना जल्दी shanks luffy से मिलेगा। और जैसा कि ओडा सेंसेई ने जंप फेस्टा के टाइम पे बोला था कि आगे चल के दो बहुत बड़े वाले कैरेक्टर के बीच में फाइट होने वाली है, तो मुझे वो दो बहुत बड़े वाले कैरेक्टर shanks और ब्लैक बियर्ड लग रहे हैं, क्योंकि लास्ट टाइम हमने ब्लैक बियर्ड की शिप egghead के ऊपर देखी थी, लेकिन अभी लेटेस्ट चैप्टर भी आ गया, लेकिन ब्लैक बियर्ड जो है वो egghead के अंदर नहीं आया है। तो यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि जो ब्लैक बियर्ड है वो सीधा elbaf के साइड में बढ़ गया हो, और जो ब्लैक बियर्ड ने shanks के मुंह के ऊपर जो स्कार दिया है उसका बदला तो भाई shanks जरूर लेना चाहेगा। और हो ना हो ब्लैक बियर्ड ही एक ऐसा रीजन बनेगा जो कि elbaf के ऊपर स्ट्रॉ हैट्स और red haired pirates का रियूनियन नहीं होने देगा। अगर यहाँ पर ऐसा होता है कि ब्लैक बियर्ड egghead के ऊपर जाके सीधा सैटन के डेविल फ्रूट्स की पावर्स को चोरी कर लेता है तो वो आगे चल के elbaf के ऊपर काफी ज्यादा ओवर पावर्ड हो सकता है और बाद में वो shanks को भी मार सकता है। तो अगर यहाँ पर ऐसा होता है कि ब्लैक बेड अपने कलेक्शन के अंदर और एक डेविल फ्रूट ऐड कर लेता है तो वो आगे चल के भाई shanks के लिए भी काफी ज्यादा बड़ा खतरा बन सकता है। और मैं ऐसा नहीं चाहता कि भाई ब्लैक बेड elbaf के ऊपर shanks को मार दे, फिर बाद में shanks के मरते टाइम पर luffy और shanks का रीयूनियन हो, जहाँ पर shanks luffy से बोले कि ये जो स्ट्रॉ हैट है वो स्टार्टिंग से ही तेरी थी। पता नहीं यहाँ पर मैं शायद से कुछ ज्यादा ही सोच रहा हूँ, मुझे तो नहीं लगता है कि भाई shanks का इतना जल्दी दी एंड होगा। तो अगर सच में यहाँ पर ऐसा होता है तो भाई luffy काफी ज्यादा गुस्सा हो जाएगा, क्योंकि ब्लैक बियर्ड ऐसा एक रीजन बनेगा जिसकी वजह से भाई luffy के दो सबसे करीबी लोग मारे गए। तो देखो egghead का मेन विलन सैटन था, वैसे elbaf का मेन विलन shanks तो नहीं हो सकता। तो वहीं पर ही एंट्री होती है अपनी ब्लैक बियर्ड की, क्योंकि अगर एक गुरु से मारा जाता है तो भाई दूसरे आइलैंड के ऊपर और एक गुरु को नहीं भेज देंगे। और भाई फाइव एल्डर्स और इमू के अलावा भी luffy की मुलाकात और भी कैरेक्टर से होनी चाहिए, जैसे कि हम बात करें क्रॉस गिल्ड की, जिसके अंदर क्रोकोडाइल मियोक और बगी है, shanks और सबसे लास्ट में आता है ब्लैक बियर्ड। और जिस दिन luffy को पता चलेगा कि भाई ब्लैक बियर्ड ने उसके ग्रैंडपा के साथ में क्या करा है, तो यहाँ पर भाई luffy one piece के बारे में भूल ही जाएगा और सीधा जाके ब्लैक बियर्ड की गुद्दी पकड़ेगा, क्योंकि जब से luffy के लाइफ में ब्लैक बियर्ड की एंट्री हुई है तब से भाई ब्लैक बियर्ड luffy के चाहने वाले लोगों को ही किडनैप करके रखता है। सबसे पहले उसने एस को नेवी के हवाले करके मरवा दिया, बाद में उसने कोबी को बेड बना के अपने ग्रैंडपा को भी किडनैप करके रख लिया। और इतना कुछ काफी नहीं था कि अपनी बोवा की पावर्स को भी चोरी करना चाहा, बाद में उसने पुडिंग को भी किडनैप करके रखा है। तो अभी मुझे तो लगता है कि ब्लैक बियर्ड के पापों का घड़ा तो भर चुका है और वही हमारे elbaf का मेन विलन बनेगा। और भी elbaf को लेकर काफी बड़ी वाली चीजें हो सकती है, जैसे कि हमको elbaf के ऊपर जायंट्स का प्रिंस लोकी भी देखने को मिलेगा। हाँ वही लोकी जिसकी शादी बिग मॉम की बेटी से होने वाली थी। और ब्लैक बियर्ड elbaf के ऊपर आता है तो हमको उसके पीछे पीछे बिग मॉम पायरेट्स भी देखने को मिलेंगे, क्योंकि ब्लैक बियर्ड जो है वो पुडिंग को किडनैप करके घूम रहा है, इसलिए पुडिंग को बचाने के लिए बहुत सारे बिग मॉम पायरेट्स उसके पीछे elbaf के ऊपर आ सकते हैं। और इसी के चक्कर में हमको पुडिंग फिर से देखने को मिलेंगी और काताकुरी और luffy का फिर से रीयूनियन या रीमैच हो सकता है। और बिग मॉम का और elbaf का काफी गहरा कनेक्शन है, क्योंकि भाई बिग मॉम ने एक जायंट से शादी करी थी। अगर आप नॉर्स माइथोलॉजी को थोड़ा बहुत जानते हो तो आपको पता ही होगा कि भाई जायंट और गॉड्स का क्या चक्कर है। तो यहाँ पर one piece के केस के अंदर गॉड्स जो है वो सेलेस्टियल ड्रैगन है, और अगर सच में god usopp आठ हजार जायंट्स को अपना फॉलोअर्स बना लेता है तो भाई वो आगे चल के भाई सेलेस्टियल ड्रैगन के ऊपर काफी बड़ा वाला वॉर छेड़ सकता है। तो elbaf आर्क को लेकर मल्टीपल पॉसिबिलिटीज निकल के आती है। अब तो ये ओडा सेंसे को ही पता है कि वो elbaf को लेकर क्या कुक करना चाहते हैं। तो होपफुली गाइज आपको आज की ये वीडियो पसंद आ गई होंगी। तो चलो गाइज आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।